पिछले दिनों हमारे चैनल के वीडियोज पर कई लोगों की कमेंट्स आये हैं जो ये जानना चाहते हैं कि इस फार्माउस को बनाने में कितना खर्चाया और ये कहां इस्तित है तो जान लीजिए ये शांदर फार्माउस प्रॉंटो के प्रीफेब रूफ पैनल एवम वाल से जैपुर में बनाया हुआ है जैसा आपने इस वीडियो में देखा होगा कि इस फार्माउस में लगबग बरावर साइज की दो यूनिट्स बनी हुई है तो आज हम जानेंगे इस तरह की एक यूनिट बनाने का बजट कितना आ सकता है इस तरह के कंस्रक्शन को हम तीन स् स्ट्रक्शर बनाया जाता है दूसरी में वाल पैनल्स इंस्टॉल किये जाते हैं और तीसरी स्टेज में रूफ पैनल इंस्टॉल किये जाते हैं तो हम जानेंगे स्टेजवाइज कॉस्ट ब्रेकप स्टील स्ट्रक्शर आपका इंजिनर आपकी बिल्डिंग के अनुसार गड़ना करता है इस बिल्डिंग में लगबग 9800 किलोग्राम स्टील का इस्तमाल हुआ है बजार में आज का दर देखें तो MS स्टील तकरीबन 65 रुपया प्रती किलोग्राम आता है वहीं फैबरिकेशन का लेबर चार्ज 10-15 रुपया किलोग्राम होता है तो फैबरिकेशन क कुल लागत 80 रुपया प्रती किलोग्राम मानी जा सकती है इस तरह इस बिल्डिंग के स्ट्रक्चर बनाने की कुल लागत हुई 7,84,000 रुपये दूसरे स्टेज में वाल पैनल लगाये जाते हैं जिसमें रूम, किचन, टॉयलेट वा इंटियर दीवारे भी शामिल होती है इस बिल्डिंग में लगबल 4,175 स्क्वेर फिट पैनल लगाये गए हैं प्रांटो के वाल पैनल्स की एक बड़ी श्रंकला आती है जिसको अश्वम अल्ट्रा एवं सीमें पैनल सीरीज में बांटा हुआ है सीमें पैनल्स पर आप इच्छा अनुसार टाइल्स वा पेंट 2023 की दर में GST, Labor वा अन्य खर्च मिलाकर कुल लागत सीमेंट पैनल्स में 9,73,000 अश्वम सीरीज में 6,58,000 एवं प्लैटिनम सीरीज में करीब 10,72,000 आएगी तीसरी स्टेज में रूफ पैनल लगाये जाते हैं इस बिल्डिंग में 2,128 स्क्वेर फिट रूफ पैनल काम में लिए गए हैं अश्वम सीरीज में अनुमानेत खर्च करीब 3,00,000 प्रीमिम सीरीज में लगबग 5,00,000 आएगा तीने स्टेजिस की कुल लागत जोडें तो वो इस प्रकार होगी सीमेंट वा प्रीमिम रूफ के साथ कुल लागत करीब 25,00, वहीं दूसरा अल्टरनेटिव में लगबग 20,00,000 वा 26,00,000 होगी क्योंकि ये ग्राउन प्लस वन फ्लोर की बिल्डिंग है तो दोनों फ्लोर का चतनाप करीब 3400 स्क्वार फिट है प्रती स्क्वार फिट खर्चा करीब 700 रुपया है जो कि अन्य आप्शन्स में 600 और 750 प्रती स्क्वार फिट है इस लाग इस वीडियो में सारे खर्च अनुमानित लागतों पर आधारित है निर्माण के निर्णे लेने से पूर अपने इंजिनेर से असल खर्च जरूर जान लें